सबसे पहले अगर हम बात कर रहे हैं तो ये बीजी है क्या, यानी कि ये जो Cyanobacteria हमने लिख रखा है ये Cyanobacteria है क्या। तो यहाँ पर अगर हम इसके कुछ पॉइंट्स की बात कर रहे हैं तो Cyanobacteria क्या है, ये एक कोशिकीय जीव है, एक कोशिकीय जीव है। यानी कि हम बात करें तो ये क्या है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है। दूसरी बात अगर हम बात कर रहे हैं तो इसको हम नीली हरी शैवाल कहते हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसका रंग जो होता है कोशिका का वो नीला हरा होता क्यों है, तो इसमें एक पिगमेंट पाया जाता है जिसको हम फाइकोसाइनिन के नाम से जानते हैं, ठीक है। फाइकोसाइनिन वर्णक के कारण इसकी जो रंग होती है वो नीली हरी होती है। यानी कि अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें क्या होता है, एक वर्णक पाया जाता है, वर्णक यानी कि पिगमेंट पाया जाता है। पिगमेंट कौन सा है, तो फाइकोसाइनिन नाम का एक पिगमेंट है। लिख दूं मैं यहाँ पर नाम, फाइकोसाइनिन, फाइकोसाइनिन, फाइकोसाइनिन हिंदी में भी लिख देता हूं मैं, फाइकोसाइनिन। ये क्या है, एक पिगमेंट है जिसकी वजह से क्या होता है, Cyanobacteria का जो रंग होता है वो नीला हरा होता है, यानी कि ब्लू ग्रीन होता है। अब फाइकोसाइनिन के अलावा भी इसमें क्या होते हैं, कुछ पिगमेंट पाए जाते हैं जैसे फाइकोएर्थ्रीन, ठीक है, कैरेटीन, ये पिगमेंट पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें क्लोरोफिल ए भी पाया जाता है जिस वजह से ये फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं कुछ अदर जो पिगमेंट्स होते हैं वो जैसे कि हम बात कर रहे हैं फाइकोएर्थ्रीन, फाइकोएर्थ्रीन, ठीक है, कैरेटीन, कैरेटीन। इसके अलावा अगर हम बात करें तो क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल ए यानी कि हम बात कर रहे हैं वर्णक, हरित लवक ए पाया जाता है, ए पाया जाता है। तो देखो अगर हम मुख्य रूप से यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये क्लोरोफिल ए जो होता है मेरे लाल, इस क्लोरोफिल ए की उपस्थिति के कारण ही जो आपका ये Cyanobacteria होता है, ठीक है, क्लोरोफिल ए के कारण ही जो Cyanobacteria होता है ये कर पाता है फोटोसिंथेसिस। कर क्या पाता है, फोटोसिंथेसिस। यानी कि अगर हम बात करते हैं ये प्रकाश संश्लेषण कर पाता है, किसके कारण से, जो क्लोरोफिल ए होता है उसके कारण से। और।